नमस्कार दोस्तों, मैं Sandeep Kumar आज आपके लिए लेकर आया हूँ कैरियर स्किल की क्लास में एप्टीट्यूड में जो हमारा टॉपिक चल रहा है PERCENTAGE. PERCENTAGE का ये Part-4 है स्टूडेंट्स। पार्ट थर्ड में हमने PERCENTAGE की जो बेसिक चीज़ें हैं, PERCENTAGE कैसे निकाली जाती है, किसी भी नंबर्स की PERCENTAGE निकालना, ये मैंने लास्ट लेक्चर में बताया है। अगर आपने हमारे लास्ट वीडियो नहीं देखे हैं तो स्टूडेंट्स प्ले लिस्ट में जाकर डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिए हुए हैं, वो वीडियो आप देखेगा, फिर आपको ये क्वेश्चंस जो आज मैं करा रहा हूँ Part-4 में, ये आपको आसानी से समझ में आएंगे। तो स्टूडेंट्स इन्हीं क्वेश्चन को देखते हैं हम किस तरह के क्वेश्चन एग्जाम में हमें देखने को मिलते हैं। आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन फर्स्ट है कि the price of petrol is increase by 25% by how much percent a car owner should reduce his consumption of petrol so that the expenditure on petrol will not be increased। यानी पेट्रोल के मूल्य में 25% की वृद्धि हो गई, एक कार मालिक को अपनी खपत कितने प्रतिशत कम करनी होगी ताकि पेट्रोल पर खर्च पूर्ववत रहे। यानी पेट्रोल की जो कीमत है वो 25% बढ़ गई। तो सबसे पहले स्टूडेंट्स हमें पता होना चाहिए कि 25% का जो फ्रैक्शन है, यानी 25% में कैसे निकालते हैं कि अगर हमें 25% निकालना है, 25% हमें निकालना है, 25% मीन्स 100 का अगर हम 25% निकालेंगे तो ये होता है 25, 100 का 25% हमें निकालना है तो 25 होता है। अब यहाँ क्वेश्चन में क्या कहा है स्टूडेंट्स कि पेट्रोल के मूल्य में 25% की क्या हो गई है, वृद्धि हो गई है। तो सपोज़ कीजिए कि पेट्रोल का जो है हमने प्राइस 100 रुपीज़ मान लिया, 100 हमने माना है और वृद्धि इसमें हो गई है 25% की, यानी पेट्रोल का पहले प्राइस 100 था, अब 125 हो गया है। अब यहाँ पे कहा है कि अब मालिक को अपनी खपत कितने प्रतिशत कम करनी होगी ताकि पेट्रोल पर खर्च पूर्ववत रहे, जो पेट्रोल पर जो खर्च है वो सेम रहे, यानी कि ये प्राइस है और ये एक्सपेंडिचर, प्राइस एक्सपेंडिचर का अपोजिट होता है। यानी पहले प्राइस 100 था तो अब जो है प्राइस 125 हो गया, यानी पहले जो है खर्चा 125 था, पहले 125 क्वांटिटी वो 100 रुपये में खर्च करते थे और अब उन्हें कितनी करनी है 100, क्योंकि उन्हें खर्चा जो है अपना सेम रखना है। पहले खर्चा 100 था और अब भी उन्हें 100 ही करना है, यानी अब बढ़ गया है 125 होना है, लेकिन उन्हें 125 नहीं करना है। पहले जो क्वांटिटी वो यूज करते थे 125, अब उन्हें कितनी करनी होगी 100, यानी कितने की कमी करनी होगी 125 में 25 की कमी करनी होगी।
125 में। तो यही हमें बताना था कि कितने प्रतिशत की उन्हें कमी करनी होगी, और परसेंटेज निकालने के लिए, प्रतिशत निकालने के लिए हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देते हैं। अब इसको हम कट कर सकते हैं, ट्वेंटी फाइव से कट हो जाएगा, पच्चीस से पाँच टाइम्स कट हो जाएगा, ये फोर बार कट होगा, और पाँच से पच्चीस को हम पाँच बार कट कर देंगे, ट्वेंटी परसेंट यहाँ पे स्टूडेंट्स इसकी वैल्यू आ जाएगी। यानी जो कार मालिक है उसे बीस परसेंट की कमी करनी होगी अपनी जो है क्वांटिटी में, यानी बीस परसेंट कम उसे यूज करना होगा पेट्रोल। पहले अगर पेट्रोल वो एक सौ पच्चीस यूज करते थे, अब उन्हें बीस परसेंट एक सौ पच्चीस का कम यूज करना होगा, क्योंकि पेट्रोल के रेट बढ़ गए हैं और उन्हें अपना खर्चा जो है सेम रखना है। जैसे कि सौ रुपये पहले इनका खर्चा था और अब सौ ही उन्हें रखना है। पहले सौ रुपये में, यानी कि अगर हम एक्सपेंडिचर की बात करें कि सौ रुपये में पहले जो है उन्हें पेट्रोल मिलता था एक हज़ार लीटर, यानी सौ रुपये पर लीटर के हिसाब से उन्हें पेट्रोल मिलता था और वन थाउजेंड रुपीज़ उनके पास थे, यानी एक हज़ार का जो पेट्रोल है वो सौ रुपये लीटर के हिसाब से जो है पेट्रोल दस लीटर आ जाएगा, ठीक है। और अब जो है रेट बढ़ गए हैं पच्चीस परसेंट, यानी अब रेट हो गया है एक सौ पच्चीस। अब एक सौ पच्चीस के हिसाब से उनके पास एक ही हज़ार रुपये हैं, तो एक सौ पच्चीस रुपये जब लीटर हो गया है तो एक ही हज़ार रुपये का पेट्रोल कितना आएगा, ये यहाँ पे आएगा आठ लीटर। तो स्टूडेंट्स उन्हें अपना खर्चा कितना कम करना है, ट्वेंटी परसेंट, यानी यहाँ पे दो लीटर यहाँ पे लिखा है इस तरह से, तो ट्वेंटी परसेंट वो अपना खर्चा यहाँ पे कम कर रही हैं। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी इसका आंसर होगा। इस तरह से स्टूडेंट्स देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है कि एक संख्या को पहले, यहाँ पे क्वेश्चन है, एक संख्या को पहले दस परसेंट घटाया जाता है और फिर दस परसेंट बढ़ा दिया जाता है, तो प्राप्त संख्या वास्तविक संख्या से पचास कम है, तो वास्तविक संख्या ज्ञात करें क्या है। स्टूडेंट्स इस तरह के क्वेश्चन हम इस मेथड से करेंगे, सक्सेसिव मेथड से, कि सपोज कीजिए पहले कोई संख्या दस थी, इसमें दस परसेंट घटा, यानी दस का दस परसेंट एक होगा, यानी संख्या हो गई नौ। अब फिर संख्या में क्या किया, दस परसेंट बढ़ा दिया गया, ग्यारह कर दी गई। तो अब बताना है जो वास्तविक संख्या होगी, इस तरह के हम संख्या को इस तरह से लिखते हैं, यानी यहाँ पर आ जाएगी वास्तविक संख्या और यहाँ पर आ जाएगी जो उसके बाद ये चेंज करने के बाद आया है, इनकी मल्टीप्लाई करेंगे, यहाँ पे हंड्रेड आएगा और इनकी भी मल्टीप्लाई करेंगे इधर, ये नाइन्टी नाइन आया। तो अब जो संख्या है नाइन्टी नाइन है, पहले थी हंड्रेड, यानी यहाँ पर कहा है वास्तविक संख्या से पचास कम आई है अब, यानी यहाँ पे हमें डिफरेंस नज़र आ रहा है एक का।
लेकिन क्वेश्चन में कहा है कि पचास कम है, तो एक यूनिट की वैल्यू है पचास, तो हंड्रेड यूनिट की वैल्यू कितनी होगी स्टूडेंट्स, वो हम मल्टीप्लाई कर देंगे इसको हंड्रेड से, पाँच हज़ार। तो ऑप्शन नंबर आपका ये यहाँ पे आंसर बी आपका करेक्ट आंसर रहेगा स्टूडेंट्स। तो देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन फिर से आपकी स्क्रीन पर। सरकार ने चीनी के मूल्य को दस परसेंट घटा दिया, इसके कारण एक ग्राहक आठ सौ सैंतीस रुपये में सिक्स पॉइंट टू किलोग्राम चीनी अधिक खरीद सकता है, तो कमी के पश्चात प्रति किलोग्राम चीनी का मूल्य क्या होगा। यानी कि यहाँ हम देखेंगे कि वही प्राइस अगर सौ रुपये था स्टूडेंट्स दोस्तों, सौ रुपये था प्राइस, तो दस परसेंट घटा दिया गया है तो नब्बे हो गया प्राइस। अब कहा है अगर घट गया, हमने खर्चा उतना ही करना है, खर्चा कम नहीं करना, और प्राइस कम हुआ है लेकिन खर्चा उतना ही करना है, उन्हें अधिक मिल गया, यानी आठ सौ सैंतीस रुपये में वो कुछ लेते थे चीनी जितनी भी आती थी वो आठ सौ सैंतीस ही रुपये देंगे। अब ज़्यादा चीनी लेंगे, कितनी लेंगे, सिक्स पॉइंट टू किलोग्राम चीनी ज़्यादा लेंगे। ये चीनी क्या लेंगे, वो ज़्यादा ले रहे हैं अब, ठीक है। अब यहाँ पर कितने की बढ़ोतरी की है, यानी दस की बढ़ोतरी हुई है नब्बे पे, यानी अगर हम यहाँ रेशो देखें एक बट नौ है, एक बटे नौ है, यानी पहले अगर वो नौ यूज करते थे, नौ यूनिट, अब एक यूनिट ज़्यादा यूज करेंगे, यानी अब कितनी ज़्यादा है, एक यूनिट की वैल्यू यहाँ पे हमें गिवन है सिक्स पॉइंट टू के जी। अब पहले नौ करते थे, अब एक यूनिट इसमें ज़्यादा यूज करेंगे तो दस यूनिट यूज करेंगे, यानी दस यूनिट बराबर एक यूनिट बराबर सिक्स पॉइंट टू, तो दस यूनिट बराबर कितनी हो जाएगी, इसमें दस से हम गुणा कर देंगे बासठ के जी, यानी बासठ के जी चीनी वो अब यूज कर रहे हैं, और बासठ के जी जो चीनी है वो कितने की उन्हें मिल रही है, आठ सौ सैंतीस रुपये की मिल रही है। तो एक के जी चीनी कितने की मिलेगी, हम इस तरह से निकाल सकते हैं, एक के जी चीनी आठ सौ सैंतीस डिवाइडेड बाई बासठ, तो इसको जब हम कैंसिल आउट करेंगे एक के जी की जो वैल्यू आएगी स्टूडेंट्स वो साढ़े तेरह रुपये आएगी पर के जी, साढ़े तेरह रुपये इसकी वैल्यू आएगी, जो ऑप्शन नंबर हमारा सी यहाँ पे देखने को मिल रहा है। इस तरह के क्वेश्चन हम ऐसे सोल्व करेंगे स्टूडेंट्स। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है, चीनी के दामों में बीस परसेंट की वृद्धि हो जाती है, यानी चीनी के दाम थे पहले सौ हम मान लेते हैं, बीस परसेंट बढ़ गए एक सौ बीस हो गए। यदि चीनी पर खर्च पूर्ववत रखना है तो कटौती के बाद खपत में कमी तथा आरंभिक खपत का अनुपात ज्ञात करें।
हमें खर्चा सेम रखना है, वृद्धि हो गई है दामों में, तो यहाँ पर दे हमें कितने की कमी करनी पड़ेगी, अपनी क्वांटिटी अगर हम 120 लाते थे अब हमें करनी होगी कितनी, 100। अगर हमें खर्चा पहले जैसा रखना है तो 20 की कमी करनी होगी 120 पे, तो जो रेशो आ जाएगा निकल के एक बटा छः आएगा। यानी अब एक की कमी करनी होगी और पहले हम यूज कितना करते थे छः, तो अनुपात निकल के आया है एक अनुपात छः, जो आपको ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी आपको दिखाई दे रहा है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं स्टूडेंट्स इसी तरह से। चीनी की कीमत में 20% की कमी हो जाती है, तो एक व्यक्ति अब छत्तीस रुपये में 500 ग्राम चीनी, ये गेहूं नहीं है चीनी, 500 ग्राम जो है चीनी अधिक खरीद सकता है, 500 ग्राम चीनी अधिक खरीद सकता है, यहाँ पे मिसप्रिंट है, अधिक खरीद सकता है। तो प्रति किलोग्राम चीनी की आरंभिक कीमत क्या थी? चीनी की कीमत में 20% की कमी हो गई। सपोज कीजिए पहले चीनी की कीमत सौ रुपये थी, अब कीमत जो है 20% घट गई, अस्सी रुपये हो गई, यानी छत्तीस रुपये में, पहले भी वो छत्तीस रुपये की लाते थे और अब भी उन्हें छत्तीस की लानी है, अब उन्हें ज़्यादा लेनी होगी क्योंकि मूल्य जो है कम हो गया। अब 500 ग्राम चीनी अधिक मिलेगी उन्हें। यानी कि अगर यहाँ पर देखें हम कितने की हमें वृद्धि करनी होगी, 20 की वृद्धि करनी होगी कि इस पर 80 पे, जो रेशो निकल गया है एक बटे चार। यानी पहले अगर हम सोचें कि 4 यूनिट चीनी यूज करते थे, अब 1 यूनिट चीनी और ज़्यादा यूज करेंगे, यानी अधिक 1 यूनिट की वैल्यू, यानी 1 यूनिट ज़्यादा यूज करेंगे। और जो क्वेश्चन में कहा है कि पाँच सौ, पाँच सौ ग्राम चीनी अधिक मिल रही है, यानी 500 ग्राम अधिक मिलेगी, यानी 1 यूनिट की वैल्यू 500 ग्राम, 4 यूनिट की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 500 गुणा 4, तो ये 2 केजी निकल के आ जाएगी। ठीक है, 2 केजी। अब 2 केजी जो चीनी ला रहे हैं, अमाउंट वो दे रहे हैं छत्तीस रुपये, तो 1 केजी का कितना अमाउंट हो जाएगा, तो 1 केजी का जो अमाउंट हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, अट्ठारह रुपये हो जाएगा। ये आरंभिक कीमत थी दोस्तों। अगर नई कीमत निकालनी होगी तो पहले 4 यूनिट यूज करते थे, अब 1 यूनिट और बढ़ेगी, यानी 5 यूनिट यूज करेंगे। तो 5 यूनिट का मतलब है यानी कि 5 यूनिट यूज, यूज करेंगे इस तरह से, तो इसका भी वैल्यू निकालेंगे। तो अट्ठारह रुपये यहाँ पे इसकी जो है वैल्यू निकल गई। ठीक है, यानी 4, अब जो पहले 4 यूज करते थे, अब कितनी करेंगे, 5, कितना हो जाएगा, यानी ढाई, यानी ढाई के जी चीनी लाएंगे वो अब।
ढाई के जी चीनी छत्तीस रुपये में ला रहे हैं, तो इसका आंसर ऐसे निकाल सकते हैं हम, छत्तीस अपॉन टू पॉइंट फाइव निकाल के आंसर आ जाएगा नई कीमत का। अगर हमें नई कीमत पूछी जाती, यहाँ पे हमें पुरानी कीमत पूछी है, आरंभिक कीमत वो अट्ठारह रुपये, इसका आंसर यहाँ पे ये होगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं स्टूडेंट्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, एक वस्तु के मूल्य में पहले दस परसेंट की वृद्धि तथा पुनः बीस परसेंट की वृद्धि की जाती है। यदि अंतिम मूल्य तैंतीस है तो वस्तु का आरंभिक मूल्य ज्ञात करें। लास्ट वाला क्वेश्चन भी मैंने ऐसे किया था, जो हमारा सेकंड क्वेश्चन था कि इस तरह के जो क्वेश्चन है, पहले कोई मूल्य था दस, अब वृद्धि कर दी गई है ग्यारह और फिर पुनः वृद्धि करी गई है बीस परसेंट यानी बारह, यानी दस का बीस परसेंट बारह, बीस परसेंट अगर बढ़ेगा तो बारह होगा, दस का एक दस परसेंट बढ़ेगा तो ग्यारह होगा। अब इसकी एक्चुअल में जो इसका मूल्य निकलेगा, ये इसका आरंभिक मूल्य इस तरह से हंड्रेड इनकी मल्टीप्लाई कर देते हैं आपस में, और ये वन थर्टी टू, यानी जो अब इसका मूल्य आया है निकल के एक सौ बत्तीस इक्वल टू यहाँ पे दिया है तैंतीस, तो एक सौ बत्तीस यूनिट की वैल्यू तैंतीस है, तो सौ यूनिट की वैल्यू निकालनी है, तो तैंतीस बटे एक सौ बत्तीस और गुणा हम कर देंगे यहाँ पे सौ। अब इसको हम मल्टीप्लाई कर सकते हैं, इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ से इसको इलेवन से काट सकते हैं, थ्री इलेवन से मल्टीप्लाई करेंगे थ्री, और यहाँ पे करेंगे, यहाँ पे आ जाएगा थ्री और ग्यारह कम ग्यारह, ग्यारह दूनी बाईस, यहाँ पे दो आ जाएगा, और इसको कैंसिल करेंगे इस तरह से एक बटे फोर, यानी ये चार टाइम कटेगा तैंतीस से, तीन चौक बारह, और चार से कटेगा ये, तो ये निकल के आ जाएगा पच्चीस परसेंट। तो इस तरह से यानी इसकी जो वैल्यू निकल के आई है पच्चीस निकल के आई है, पच्चीस रुपये। तो इस तरह से हम ऐसे क्वेश्चन आसानी से कर ले जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, यदि एक संख्या बीस परसेंट बढ़ाई जाती है और प्राप्त संख्या पुनः बीस परसेंट बढ़ाई जाती है, सेम ऐसा ही क्वेश्चन है। कोई संख्या पहले दस थी और बीस परसेंट बढ़ाई यानी बारह हुई, और फिर जो संख्या है फिर हमने दोबारा इसको क्या किया, बीस परसेंट फिर इसको बढ़ाया, तो बीस परसेंट फिर इसको बढ़ाया है, और फिर से जो संख्या निकल के आएगी हंड्रेड और ये एक सौ चौवालीस, इनकी मल्टीप्लाई करेंगे हम आपस में, तो यहाँ पे वृद्धि का प्रतिशत निकालना कि पहले कितने परसेंट इसमें वृद्धि हुई है। अब तो यानी पहले सौ थी, अब एक सौ चौवालीस, वृद्धि कितनी हो गई चवालीस, सौ पे, और परसेंटेज निकालेंगे इस तरह से हम, तो चवालीस परसेंट की यहाँ पे वृद्धि हो गई है, जो ऑप्शन नंबर यहाँ पे दिखाई दे रहा है हमें चवालीस परसेंट। इसको हम इस तरह से भी कर सकते हैं स्टूडेंट्स के पहले कोई संख्या सौ थी, इसको हमने बीस परसेंट बढ़ाया एक सौ बीस हो गया, फिर इसका एक सौ बीस परसेंट में हमने बीस परसेंट और बढ़ाया इस संख्या को, इसका बीस परसेंट होगा चौबीस, और इसमें ऐड करेंगे तो एक सौ चवालीस आएगा। तो ये आरंभिक संख्या थी, ये लास्ट वाली थी जो हमें प्राप्त हुई है। तो इसमें वृद्धि चवालीस की हमें दिख रही है, सौ पे चवालीस, तो चवालीस ही परसेंट इसमें वृद्धि आ जाएगी। इस तरह से भी हम इसको सोच सकते हैं। हमें देखना है हम कितनी जल्दी कैसे सोच रहे हैं, उसी मेथड से हमें करना होगा क्वेश्चन। तो यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन जो है आपके सामने ये है, इस तरह से गेहूं के मूल्य में बीस परसेंट कमी के कारण भुवनेश तीन सौ बीस रुपये में पाँच किलोग्राम गेहूं अधिक खरीद सकता है। तो गेहूं का आरंभिक मूल्य बताएं, यानी बीस परसेंट की कमी, यानी सौ रुपये पहले मूल्य रहा होगा तो अब अस्सी रुपये हो गया। तो यहाँ पे तीन सौ बीस रुपये वो पहले देते, तीन सौ बीस ही अब देंगे, अब उन्हें पाँच के जी गेहूँ अधिक मिलेंगे। यानी उन्हें कितने की वृद्धि करनी होगी अपनी, यहाँ पे क्वांटिटी कितनी ज़्यादा मिलेगी, बीस ज़्यादा मिलेगी। पहले कितनी मिलती थी, अस्सी, अस्सी पे बीस यानी एक बटे चार। पहले अगर वो चार यूनिट यूज करते थे, अब एक यूनिट और ज़्यादा यूज करेंगे। और जो एक यूनिट की जो वैल्यू यहाँ पे दी गई है वो पाँच के जी दी गई है, यानी पहले जो यूज करते होंगे वो चार यूनिट गुना पाँच के जी, तो यानी बीस के जी वो पहले गेहूँ यूज करते होंगे। और जो कितने के लाते थे वो तीन सौ बीस के लाते थे, तीन सौ बीस रुपये के लाते थे। तो एक के जी गेहूँ की वैल्यू निकल गई जो पहले थी आरंभिक में तीन सौ बीस बटे बीस, तो आ जाएगा सोलह रुपये के जी। यानी हमें पुराना निकालना है तो हम चार ही पे निकालेंगे। एक यूनिट की वैल्यू पाँच के जी, चार यूनिट की वैल्यू बीस के जी और एक के जी की वैल्यू सोलह रुपये, जो ऑप्शन नंबर ए हमें दिखाई दे रहा है। ठीक है दोस्तों, इसी तरह से हम सारे क्वेश्चन करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दिखाई दे रहा होगा आपकी स्क्रीन पर। एक वस्तु की कीमत पचहत्तर रुपये है, कीमत को पहले बीस परसेंट बढ़ाया, बाद में बीस परसेंट कम कर दिया, तो वस्तु का वर्तमान मूल्य क्या होगा? ये भी बड़े आसान तरीके से करेंगे। सपोज कीजिए पहले जो है कीमत दस रुपये थी, हम पचहत्तर को बाद में लेंगे, पहले हमने दस मान ली, इसको बीस परसेंट बढ़ाया यानी बारह हुई, और फिर इसको बीस परसेंट कम कर दिया, आठ हो गई। अब इनको मल्टीप्लाई कर देंगे क्योंकि सक्सेसिव यहाँ पे मेथड लगाएंगे, एक ही चीज़ पे काम हो रहा है तो इस तरह से करेंगे। जी हाँ, एक ही वस्तु पर काम होगा तो इसकी जो वैल्यू निकल के आएगी हंड्रेड और नाइन्टी सिक्स, यानी यहाँ पे हमें पहले दिया है कि हंड्रेड की वैल्यू कितनी है बहत्तर और नाइन्टी सिक्स की निकालनी है।
वर्तमान मूल्य हमें बताना है कितना होगा, तो यानी कि बहत्तर बटे हंड्रेड और नाइन्टी सिक्स की हमें वैल्यू बतानी है, तो इसको हम कर सकते हैं। यहाँ पे इसको अगर हम कैलकुलेट करेंगे बीस परसेंट बहत्तर, यानी कि वो सॉरी यहाँ पे पचहत्तर है दोस्तों, यहाँ पे ये पचहत्तर है, यहाँ पे ये पचहत्तर है, तो इसको कैंसिल आउट करेंगे थ्री बटे चार आ जाएगा और चार से इसको कैंसिल करेंगे चौबीस आएगा, तो चौबीस दिया बहत्तर यहाँ पे वैल्यू इसका आंसर आ जाएगा। इस तरह से हम ऐसे कर सकते हैं क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख रहे हैं, एक वस्तु का मूल्य, एक वस्तु का मूल्य जब 20% कम हो जाता है तो उसकी बिक्री 80% बढ़ जाती है, तो बिक्री पर क्या प्रभाव पड़ेगा। अब इस तरह के क्वेश्चन को हम कैसे करेंगे स्टूडेंट्स, वस्तु का मूल्य वही लगाएंगे हम कि वस्तु का मूल्य जो है 20% बढ़ गया, वस्तु का मूल्य यहाँ पे 20% बढ़ गया। अब बिक्री 20% बढ़ गई, बिक्री पहले अगर 100 थी तो अब बिक्री 80% बढ़ जाती है, तो यानी 180 हो गया। अब जो है टोटल हम इसकी सेल निकाल लेंगे, तो बिक्री टोटल इस पे क्या फ़र्क पड़ा, कितना इसमें प्रभाव पड़ा बिक्री पर, तो 100 इंटू सौ करेंगे तो यहाँ पे ये आ जाएगा आपका 10,000, और इसकी मल्टीप्लाई हम यहाँ पे करेंगे तो इनको मल्टीप्लाई करेंगे छत्तीस छः और तीन हम कैरी कर लेंगे और इक्कीस इतना आ जाएगा ये। तो यहाँ पे जो इसका फ़र्क नज़र हमें आएगा, इसमें देखें हम कितना ज़्यादा आ गया ये, इसमें कितना डिफरेंस है, यहाँ पे ग्यारह छः सौ का डिफरेंस है, ग्यारह छः सौ की बिक्री यहाँ पे ज़्यादा हो गई और कितने पे हुई है, दस हज़ार पे। तो इसको कैंसिल आउट करेंगे, परसेंटेज हम इस तरह से निकालते हैं, दो से हम दो कैंसिल करेंगे, इससे भी ये कर देंगे, तो ये आपकी जो है कैसे निकलेगी, इसको हम इस तरह से करेंगे। इस क्वेश्चन को हम ऐसे देखेंगे स्टूडेंट्स, वस्तु का मूल्य जब 20% कम हो जाता है, यानी कि वस्तु का जो मूल्य है 20% कम हो गया और बिक्री जो है 20% बढ़ गई, ओ सॉरी अस्सी परसेंट बढ़ गई, तो एक सौ अस्सी, वहाँ पे मैंने वन ट्वेंटी लिख दिया था इसलिए इसे करेंगे इस क्वेश्चन को। और फिर इसकी देखेंगे अब हम बिक्री टेन थाउजेंड और इसको करेंगे अठारह एक सौ चवालीस और फोर्टीन कैरी कर लेंगे। अब यहाँ पे हमें डिफरेंस नज़र आ रहा है फोर्टी फोर का, यानी फोर्टी फोर इतना वो हो गया और दस हज़ार पे ये होगा। और परसेंटेज निकालने के लिए हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे और ये जो है टोटल इसका चवालीस परसेंट की बढ़ोतरी हुई इसमें क्वेश्चन में, यानी यहाँ पर जो प्रभाव पड़ा है वो चवालीस परसेंट का पड़ा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे नज़र आ रहा है, कपड़े का मूल्य पच्चीस परसेंट कम हो जाता है तो कपड़े की बिक्री इतनी बढ़ जाती है। सेम ऐसे ही क्वेश्चन है कि कपड़े का जो मूल्य रहा होगा पहले सौ रहा होगा और अब कितना हो गया पच्चीस परसेंट कम यानी पचहत्तर, और बिक्री बीस परसेंट बढ़ गई, तो सौ से कितनी हो गई बिक्री एक सौ बीस हो गई। अब प्रभाव हम देखेंगे वही यहाँ पे आ जाएगा दस हज़ार और इसको मल्टीप्लाई करेंगे हम यहाँ पे, ये सिक्सटी के जीरो और एट्टी फोर और सिक्स नाइन्टी, तो यहाँ पे नौ हज़ार आ गया। तो यहाँ पे एक हज़ार की कमी आ गई, एक हज़ार की कमी आ गई, कितने पे आ गई दस हज़ार पे। तो परसेंटेज जब निकालेंगे हम इसकी, टू जीरो से टू जीरो कैंसिल इधर ही, तो दस परसेंट की कमी आ गई टोटल हमारी बिक्री में। तो आंसर नंबर हमारा क्या होगा डी। चलिए स्टूडेंट्स नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फिर से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेब की कीमत में दस परसेंट की कमी के कारण एक व्यक्ति चौवन रुपये में दस सेब अधिक खरीद सकता है, तो कमी के बाद प्रति दर्जन सेब की कीमत बताओ। यानी सेब की कीमत पहले सौ रुपये रही होगी, अब कमी आई है तो नब्बे हो गई दस परसेंट की। अब यानी यहाँ पर हम देखेंगे अधिक खरीदेगा यानी खर्चा उतना ही रखना है, क्वांटिटी उन्हें ज़्यादा मिलेगी। कितनी ज़्यादा मिलेगी, पहले नब्बे मिलती थी, अब कितनी करनी होगी सौ करनी होगी, यानी दस बढ़ानी होगी नब्बे पे, यानी एक बटे नौ का रेशो आ गया है। पहले अगर नौ यूनिट यूज करते थे, अब एक यूनिट ज़्यादा मिलेगी। जो एक यूनिट की वैल्यू कितनी है दस सेब है, तो नब नौ यूनिट की वैल्यू कितनी हो जाएगी नब्बे सेब। अब जो है उसके बाद यानी सेब जो है चौवन रुपए के खरीदने उन्हें, और अब कितने खरीदेंगे, अब नई कीमत बतानी है प्रति दर्जन, यानी नब्बे और नौ, यानी हम नब्बे निकालेंगे, एक नौ और नाइन्टी नाइन आ जाएंगे। नाइन्टी नाइन सेब आ रहे हैं चौवन रुपये में। नाइन्टी नाइन जो सेब आ रहे हैं अब नए मूल्य के हिसाब से चौवन रुपये में। हमें निकालनी है एक दर्जन सेब की कीमत, यानी एक दर्जन कितने के होंगे, यानी बारह, यानी चौवन बटे नाइन्टी नाइन, एक की कीमत ये हो गई। अब निकालनी है बारह की कीमत, तो बारह से हम इसे मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो यहाँ पे इसको कैंसिल आउट करेंगे तो थ्री से कैंसिल हो जाएगा, थ्री और यहाँ पे फोर आ जाएगा, और थ्री से इसको कैंसिल आउट करेंगे अट्ठारह और इलेवन। अब इसको मल्टीप्लाई करेंगे, यह आ जाएगा सेवेंटी टू अपॉन इलेवन। इसको मैं यहाँ कर दे रहा हूँ सेवेंटी टू अपॉन इलेवन। इसको कैलकुलेट करेंगे सिक्स पॉइंट फोर एट आएगा, यानी छः रुपये अड़तालीस पैसे के बारह सेब आएंगे यहाँ पर। इस तरह से हम इस का जो क्वेश्चन है इसका आंसर ऑप्शन नंबर एक लगा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो साथ में है, यदि बेलन की ऊंचाई पंद्रह परसेंट बढ़ाई जाती है तथा इसके आधार की त्रिज्या को दस परसेंट घटाया जाता है तो बेलन के पृष्ठ में कितना प्रतिशत परिवर्तन है। बेलन की जो ऊंचाई है, बेलन की ऊंचाई पंद्रह परसेंट बढ़ाई जाती है, पंद्रह परसेंट, यानी पहले हमें पता होना चाहिए कि बेलन का जो फॉर्मूला होता है बेलन के पृष्ठ क्षेत्रफल का, वो क्या होता है, टू पाई आर एच। ये पृष्ठ क्षेत्रफल का फॉर्मूला होता है। यानी ये चीज़ तो कांस्टेंट रहेगी, आर और एच में बढ़ोतरी होगी, यानी अगर आर और एच निकालें तो मल्टीप्लाई करके उनका क्षेत्रफल निकलेगा। यानी बेलन की ऊंचाई पंद्रह परसेंट, अगर बेलन पंद्रह परसेंट की जो वैल्यू हम निकालें, पंद्रह परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू जो होगी वो यहाँ पे तीन बटे बीस होगी। यानी पहले अगर बेलन की ऊंचाई बीस रही होगी और अब कितनी करनी है तेईस, यानी तीन पंद्रह परसेंट बढ़ा दी बीस पे तो तेईस हो गई। अब त्रिज्या जो है दस परसेंट घटाई जाती है, यानी दस परसेंट का जो फ्रैक्शन क्या होगा एक बटे दस, यानी अगर पहले दस रही होगी अब नौ कर दी गई त्रिज्या, अब इनका क्षेत्रफल निकल जाएगा, यानी ये आ जाएगा आपका दो सौ और इसकी मल्टीप्लाई करेंगे नौ तिया सत्ताईस, नौ दूनी अट्ठारह और दो बीस, दो सौ सात। यानी कितने का परिवर्तन यहाँ पे सात का परिवर्तन हमें दिखाई दे रहा है, सात का परिवर्तन हमें दो सौ पे दिखाई दे रहा है। इसकी परसेंटेज अगर हम निकालेंगे, कट हो गया, ये तीन पॉइंट पाँच परसेंट इंक्रीज हो रहा है स्टूडेंट्स।
तीन पॉइंट पाँच परसेंट। तो इस तरह के क्वेश्चन स्टूडेंट्स हम कर ले जाएंगे। आपको किसी भी क्वेश्चन में कोई भी डाउट हो तो वीडियो को एक बार दोबारा से ज़रूर देखिएगा। और मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, नई वीडियो लेके आएंगे हम। कुछ और क्वेश्चन, अच्छे क्वेश्चन जो एग्जाम में देखने को मिलते हैं वो हम जल्दी लेकर आएंगे। कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा कोई भी डाउट हो। Okay students, thank you.